नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कोटा विश्वविद्यालय का आप अपना एग्जाम फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हो। दोस्तों यहां पर मैं बिल्कुल क्लियर करने वाला हूं कि आप पेमेंट किस प्रकार से कर सकते हो, अपनी फ़ोटो एंड सिग्नेचर किस प्रकार से अपलोड कर सकते हो। सभी सब्जेक्ट के स्टूडेंट, यानी चाहे फिर आप यूजी के स्टूडेंट हो, चाहे पीजी के स्टूडेंट हो, B A, B S C, B com, B B A, B C A, सभी के लिए यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से अपना एग्जाम फॉर्म है वो लास्ट आप पेमेंट तक भर सकते हो। लास्ट में आपको अपनी हार्ड कॉपी कॉलेज में जाकर जमा करवाना होगा या नहीं करवाना होगा, सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना होगा। इस पर आने के लिए आप सिंपली अपने गूगल क्रोम पर जाना। यहाँ पर मैं फ़ोन से ही आपको बता रहा हूँ कि किस प्रकार से फ़ोन से ही अपना जो एग्जाम फॉर्म है आप वो भर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पर आना, यहाँ पर आने के बाद में आप सर्च कर सकते हो यू ओ के यानी यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा। जैसे ये फर्स्ट वेबसाइट ओपन हो, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन हो जाएगा एग्जामिनेशन एंड रिजल्ट, तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो लिंक एक्टिवेट हो चुका है, स्टूडेंट पैनल Exam form दो हज़ार बाईस। तो सबसे पहले आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे फिर से आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों अप्लाई फॉर Exam form दो हज़ार बाईस। तो जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे फिर से आपके सामने एक न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पर देख सकते हो। मैं इससे एक बार यहाँ से मैं बैक करता हूँ और फिर से ट्राई करता हूँ। यहाँ से देख सकते हो ये मतलब कि यहाँ पर ओपन हो चुका है, न्यू इंटरफेस ओपन हो चुका है। इसके बाद में आपको यहाँ से अपनी जो कैटेगरी है वो सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि आप अगर आप रेगुलर से अपनी ग्रेजुएशन कर रहे हो या एक्स स्टूडेंट हो, साथ में अगर प्राइवेट से कर रहे हो, जो भी हो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। जैसे यहाँ से मैं कर लेता हूँ रेगुलर। इसके बाद दोस्तों आपको जो अपना यूजी पीजी है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ से आ, मैं सेलेक्ट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से आप अपन कर लेते हैं यूजी। अगर आप प्रोफेशनल कोर्सेज कर रहे हैं जैसे बी एड वगैरह, तो आप वहाँ पर प्रोफेशन पर क्लिक करके यानी एजुकेशन पर क्लिक करके भी सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद जो आपका फैकल्टी टाइप है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप जैसे आर्ट्स से कर रहे हो या मतलब कि बी ए कर रहे हो, बी एस सी कर रहे हो या बी कॉम कर रहे हैं कर रहे हो, जो भी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ से मैं कर लेता हूँ बी एस सी। इसके बाद दोस्तों आपको जो आपकी क्लास है वो सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे यहाँ से कर लेते हैं बी एस सी पार्ट सेकंड। यहाँ पर पार्ट फर्स्ट के लिए आपको शो नहीं हो रहा, पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड का यहाँ पर शो हो रहा है, क्योंकि पार्ट फर्स्ट के लिए आपका जो एक तरह से टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट के आधार पर ही वहाँ पर हो चुका था। तो यहाँ से अपन जैसे मैं आपको यहाँ पर पार्ट सेकंड के लिए बता रहा हूँ, लेकिन सेम प्रोसेस आपको पार्ट थर्ड के लिए भी रहने वाला है। इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ से अपना जो जेंडर है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से जो आपकी कॉलेज है, जो भी आपकी कॉलेज है वो आपको यहाँ से देख लेना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और इसके बाद जैसे यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ से मैं गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों किस प्रकार से आप अपना जो चालान है वो ऑनलाइन करना चाहते हो तो ऑनलाइन पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन हो जाएगा fill examination form twenty twenty two. इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो आपका जो लास्ट एग्जाम ईयर है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आपने जो अपना लास्ट एग्जाम कब दिया था वो दिया था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने जो रोल नंबर है, रोल नंबर आपको यहाँ पर डाल देने हैं। जो भी आपके रोल नंबर है वो आपको यहाँ पर डाल देने हैं। डालने के बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा प्रोसीड पर। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं प्रोसीड पर तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना जो कैंडिडेट नेम है वो यहाँ पर आपको डालना है। इसके बाद जो आपका हिंदी में नेम है वो यहाँ पर डालना है। यहाँ पर जो आपके फादर नेम है वो आपको इंग्लिश में, इसके बाद हिंदी में नेम, उसके बाद जो आप, आपके मदर का नेम है वो इंग्लिश में, इसके बाद हिंदी में। ये सब कुछ डालने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे आ जाना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको बिल्कुल ध्यान से देखना होगा जिस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर आपको सौ के बी के लिमिट की जे पी जी फॉर्मेट में अपनी जो फोटो है, पासपोर्ट साइज फोटो है, वो अपलोड करनी होगी। और जैसे कि यहाँ पर जे पी जी फॉर्मेट में ही कर सकते हो। इसी के बाद दोस्तों जो आपको अपनी सिग्नेचर है वो ब्लैक मार्कर पेन, यानी कि जो ब्लैक पेन है उससे हुए हुए साइन है वो आपको यहाँ पर एक तरह से अपलोड करने हैं। और उसकी जो मिनिमम लेंथ है वो फिफ्टी के बी से अबाउ नहीं होनी चाहिए। बाकी यहाँ पर आपको जे पी जी फॉर्मेट में ही उसको अपलोड करना होगा। ये सब कुछ करने के बाद में दोस्तों आपको सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हो मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जो कि यहाँ पर देख सकते हो ये हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर नीचे चलना होगा। यहाँ पर जो आपकी कास्ट है, फर्स्ट में जो अपनी कास्ट है जैसे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, जो मीडियम है वो हिंदी सेलेक्ट कर लेना है, और जो कास्ट है वो सेलेक्ट कर लेनी है। साथ में जो फिजिकल हैंडीकैप अगर हो तो यहाँ पर यस है, नहीं तो आपको नो कर देना है। कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है। इसी के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे देख सकते हो, नीचे आपको यहाँ पर चलिए एक बार मैं करके बता देता हूँ आप सभी को। जैसे कास्ट एस टी हो गई, इसके बाद जैसे यहाँ पर फिजिकल हैंडीकैप की जगह यहाँ पर अपन कर देते हैं नो। इसके बाद जैसे रेगुलर कर रहे हो तो आप रेगुलर पर क्लिक रखना है। इसके बाद जो आपकी डी ओ बी है, डेट ऑफ बर्थ है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी होगी। जैसे यहाँ से मैं कर लेता हूँ डी ओ बी सेलेक्ट। इसके बाद यहाँ पर जो ईयर है वो यहाँ से अपन सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको काफ़ी कुछ करके बता रहा हूँ तो आप बिल्कुल ध्यान से रखना। इसके बाद जो पोस्टल एड्रेस वगैरह है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो जैसे स्टेट है आपका राजस्थान, डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी है आपका अलवर है, पिन कोड नंबर है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेने होंगे। इसके बाद लास्ट में आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर के बाद में अपने Aadhaar card number, email I D, email I D के बाद में आपको यहाँ पर जो अपनी ट्वेल्थ क्लास है यहाँ पर देख सकते हो detail of last exam appeared, यानी कि आपने लास्ट ईयर, यानी कि अगर आप थर्ड ईयर का भर रहे हो तो आपको सेकंड ईयर के रोल नंबर डालने हैं, साथ में क्लास डालनी है और जो ईयर है वो डालना है। और यहाँ पर आपको जैसे ईयर यहाँ पर दी गई है और साथ में एनरोलमेंट नंबर आपके शुरू में जो रोल नंबर है वो डालने के बाद में यहाँ पर आ जाते हैं। इसी के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि detail of last qualifying examination passed है, तो उसका यहाँ पर आपको पूरा एक तरह से जो भी डिटेल है वो आपको यहाँ पर डाल देनी होगी। जो भी मैक्सिमम मार्क्स है चाहे मिनिमम मार्क्स है, किस ईयर में आपने पास किया है। इसी के बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपको कंपलसरी सब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर ऑटोमेटिक चार सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट है। इसी के बाद यहाँ पर नीचे आ जाना होगा। नीचे यहाँ पर ड्यू कंपलसरी सब्जेक्ट, अगर जैसे कि आप फाइनल ईयर का एग्जाम फॉर्म भर रहे हो तो इससे पहले आपका जो सेकंड ईयर था अगर उसमें कोई सब्जेक्ट है आपका ड्यू रहा तो उसको यहाँ पर आपको चेक मार्क लगा देना, नहीं तो यहाँ पर आपको ड्रॉप करके छोड़ देना। इसी के बाद दोस्तों कंपलसरी ऑप्शनल सब्जेक्ट यहाँ पर शो जाते हैं, जैसे पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी और हिंदी लिटरेचर, इनको आप सेलेक्ट कर सकते हो अगर चाहते हो तो। यहाँ पर आपको शो जाएंगे वैसे। और यहाँ पर do you want to carry forward practical marks, तो अगर चाहते हो तो आप यहाँ से यस कर लेना, नहीं तो आपको यहाँ से नो रहने देना। इसके बाद दोस्तों आपको यूजी पार्ट फर्स्ट की मार्कशीट आपको अपलोड करनी होगी। इसके बाद जो यूजी पार्ट सेकंड है, पार्ट सेकंड की आपको मार्कशीट अपलोड करनी होगी। मार्कशीट अपलोड करने के बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा प्रोसीड पर। जब प्रोसीड पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने दोस्तों इस प्रकार का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जैसे ऊपर फोटो फिर साइन वगैरह ये सब कुछ ओपन हो जाएगा। उसके बाद चलिए मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना होगा। उसके बाद आपको वहाँ पर फॉर्म नंबर दिखाई देगा और यहाँ पर आपको कॉर्नर में चालान नंबर दिखाई देंगे। इन चालान नंबर को आपको कॉपी कर लेना है या जो भी ये फॉर्म है डायरेक्ट इसको आपको एक तरह से पी डी एफ के रूप में डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन हो जाएगा, यहीं पर नीचे के में एक पेमेंट का, तो उसमें एक पेमेंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। वहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको सीधा वो डायरेक्ट आपके पेमेंट को पेमेंट के ऊपर ले जाएगा। वहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे, credit card, debit card, net banking या यू पी आई के थ्रू। तो आप डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो, यू पी आई सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपके पास है जिसके थ्रू आप अपना पेमेंट करना चाहते हो वो वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि डेबिट कार्ड कर लेते हो तो वहाँ पर कार्ड होल्डर नंबर, साथ में सी we we number, expiry date, ये कुछ डालकर आपके वेरीफाइड यानी बैंक से वेरीफाइड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा। जितना भी आपका पैसा है मतलब कि एग्जाम फॉर्म फीस है वो आपको वहीं से देखने को मिल जाएगी। और जैसे क्लिक करोगे तो मोबाइल पर ओ टी पी आएगा और जो पेमेंट है ओ टी पी वहाँ पर सिंपली ऐड करने के बाद में आपका जो पेमेंट है वो कट जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बिल्कुल ध्यान देना है। उसके बाद में आपको जो हार्ड कॉपी है वो आपको निकला लेनी है, और जैसे कि दो निकलवा लेना, एक को आपको जैसे यूनिवर्सिटी में जाकर वहाँ पर सबमिट करवा सकते हो, दूसरी अपने पास रख लेना जो कि आपके प्रूफ के लिए आपके पास रहे। बाकी अगर आपका पेमेंट हो जाता है और पेमेंट वहाँ पर शो नहीं होता तो आपको अड़तालीस आवर्स तक एक तरह से इंतज़ार करना होगा। उसके बाद भी अगर कुछ नहीं होता है तो उसके बाद आप दोबारा से एक्शन ले सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना, नहीं तो मिलते हैं आपको किसी नए वीडियो में कुछ ऐसा ही नया कंटेंट लेकर। तो तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।